नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष और आज के इस नए एपिसोड में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आदमी के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या होना चाहिए? आदमी के लिए जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है वो है उसका मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य। अगर वो मानसिक रूप से स्वस्थ है, अगर वो शारीरिक रूप से स्वस्थ है, तो वो पैसे भी कमा सकता है, अपने रिश्तेदारों का ख्याल भी रख सकता है और अपने दूसरे काम भी कर सकता है। लेकिन अगर उसका मानसिक स्वास्थ्य खराब हो गया, शारीरिक स्वास्थ्य खराब हो गया, तो ऐसे में उसके रिश्ते भी कमज़ोर होने लगेंगे और पैसा भी ज़्यादा देर तक उसके पास नहीं टिक पाएगा। लेकिन दोस्तों, आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में आदमी अपने स्वास्थ्य का ख्याल बिल्कुल नहीं रख पा रहा है। समाज में एक प्रतिस्पर्धा चल रही है, कंपटीशन चल रहा है, सभी पैसा कमाने की अंधी दौड़ में लगे हुए हैं। आदमी की जीवन शैली, उसकी दिनचर्या इतनी ज़्यादा खराब हो चुकी है जिसकी वजह से आज नहीं तो कल उसके स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव इसका पड़ता है। खाना पीना अच्छा नहीं है, व्यायाम ठीक नहीं है, रात को सोना ठीक से नहीं हो रहा है, तनाव बहुत ज़्यादा है, टेंशन बहुत ज़्यादा है। तो इन कारणों से सबसे पहले उसकी सेक्सुअल लाइफ इफेक्ट होती है। दोस्तों, आज मैं आपको एक आंकड़ा बता रहा हूं, लगभग 90% लोगों को सेक्सुअल प्रॉब्लम उनकी खराब जीवन शैली के कारण ही आती है। इसके अलावा डायबिटीज, ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल, ये भी खराब जीवन शैली से ही पैदा होते हैं। दोस्तों, इन चारों का आपस में संबंध भी है। अगर किसी को हाई बीपी की समस्या है तो उसे सेक्सुअल वीकनेस जरूर होगी। अगर किसी को डायबिटीज है, शुगर लेवल हाई रहता है, तो उसे सेक्सुअल प्रॉब्लम जरूर होगी। अगर किसी व्यक्ति का कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है तो उसे भी सेक्सुअल प्रॉब्लम जरूर होगी। ये चारों ही समस्याएं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। अब अगर किसी व्यक्ति को सेक्सुअल वीकनेस आ जाती है, उसे इरेक्शन की कमी रहती है या टाइमिंग की कमी रहती है, नई नई उम्र के लड़कों में ये समस्या आजकल आ रही है, तो सेक्सुअल वीकनेस आने के बाद वे तुरंत टेडेनाफिल और सेल्डेनाफिल लेना शुरू करते हैं। शुरू शुरू में तो इन दवाइयों से अच्छा असर आता है, लेकिन धीरे धीरे इनकी डोज बढ़ती जाती है, ऊपर से इनके साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा हैं। फिर कुछ दिनों के बाद में ये अपना काम करना बिल्कुल बंद कर देती हैं और आदमी पूरी तरह से नपुंसक हो जाता है। ऐसे में उसके रिश्ते खराब हो जाते हैं, वो अपने आप में हीन भावना में चला जाता है, यानी कि जिस पैसे को कमाने में वो लगा हुआ था उसके पैसे भी बर्बाद होते हैं, उसके रिश्ते भी खराब होते हैं। इसलिए दोस्तों, मैं आपको सलाह देना चाहता हूं कि हर एक ऐसा आदमी जो इस आपाधापी में लगा हुआ है, जो बहुत ज़्यादा व्यस्त है, मानसिक रूप से व्यस्त है, जिसके खाने का कोई समय नहीं है, सोने का कोई समय नहीं है, नींद पूरी नहीं ले पाता है, बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है, ऐसे हर एक आदमी को होम्योपैथी का ये कॉम्बिनेशन ज़रूर लेना चाहिए जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। ये होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन आपको अंदरूनी ताकत देगा, ये होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन आपकी ब्लड सप्लाई को ठीक रखेगा और ये होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन आपकी नर्व की वीकनेस को ख़त्म करेगा। एक ऐसा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन जिसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट मौजूद है, जिसके अंदर एंटी एजिंग प्रॉपर्टी भी मौजूद है। केवल 10 दिन के अंदर अंदर ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत शानदार रिजल्ट देगा। ये आपके शारीरिक स्वास्थ्य को भी ठीक करेगा और मानसिक स्वास्थ्य को भी ठीक करेगा। दोस्तों, वैसे तो ये कॉम्बिनेशन आपको लगातार तीन महीने तक लेना है, लेकिन पहले दस दिन के प्रयोग में ही आपको इसका बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि 100 वर्ष तक भी मुझे सेक्सुअल वीकनेस ना हो, मेरे पूरे शरीर की जो नसें हैं वो ठीक काम करती रहें, मुझे ब्लड सप्लाई संबंधित कोई भी समस्या ना हो, तो आपको ज़रूर ये होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन लेना चाहिए। इस होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए आपको चार होम्योपैथिक मदर टिंचर लेनी है। पहली होम्योपैथिक मदर टिंचर का नाम है जिंक को बाइलोबा क्यू, दूसरा है साइडोनिया वल्गरिस क्यू, तीसरा है जिनसेंग क्यू और चौथा है एविना सेटाइवा क्यू। आप इन चारों होम्योपैथिक मदर टिंचर को किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास से ले आइए और इन्हें एक जगह अच्छे से मिला लीजिए। अब इस कॉम्बिनेशन की 20-20 बूंदें आधे कप पानी में डाल के आपको दिन में कम से कम दो बार पीनी है। वैसे अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हो तो आपको ये तीन बार लेना चाहिए, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा काम रहता है, आप सुबह शाम ही अपनी दवाई ले सकते हो, तो आप इसे दिन में दो बार भी ले सकते हैं। दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन आपकी नर्वस सिस्टम की कमजोरी को दूर करेगा। नंबर दो, ये आपकी ब्लड सप्लाई बढ़ाएगा। नंबर तीन, ये आपकी मानसिक प्रॉब्लम को भी दूर करेगा, आपकी टेंशन को कम करेगा, तनाव को कम करेगा, जिससे आपको अच्छी नींद आएगी। और नंबर चार, ये आपके शरीर में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स को भी बूस्ट करेगा। दोस्तों, आप इसे किसी भी उम्र में इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी उम्र अगर 18 वर्ष हो गई है तो आप इस कॉम्बिनेशन को लेना शुरू कर सकते हैं। इसे वे लोग भी ले सकते हैं जिनकी अभी-अभी नई-नई शादी हुई है। इसे वे लोग भी ले सकते हैं जिनकी उम्र 40 प्लस हो चुकी है। इसे वे लोग भी ले सकते हैं जो रिटायर हो चुके हैं, 60 प्लस जिनकी उम्र हो चुकी है। ये कॉम्बिनेशन सभी के लिए बहुत अच्छा है। दोस्तों, अगर आप अपनी प्रॉब्लम के लिए किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की कॉन्स्टिट्यूशनल दवाइयाँ खा रहे हैं तो आप अपनी उन दवाइयों के साथ-साथ भी इस कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों, अगर कॉम्बिनेशन को खाने के साथ-साथ आप एक्सरसाइज भी करते हैं तो आपको दो गुनी तेजी से रिजल्ट प्राप्त होंगे। क्योंकि दोस्तों, जब कोई व्यक्ति एक्सरसाइज करता है तो उसकी बॉडी में नाइट्रिक ऑक्साइड का लेवल बढ़ता है, और नाइट्रिक ऑक्साइड करता क्या है, ये हमारी खून की नलियों को खोल देता है, जिससे हमारी पूरी बॉडी में ब्लड का फ्लो बढ़ जाता है। इसलिए अगर आप दवाइयों के साथ-साथ एक्सरसाइज भी करेंगे, कम से कम 30 मिनट एक्सरसाइज आपको जरूर करनी चाहिए। जिसको भी सेक्सुअल वीकनेस है, जो भी सेक्सुअल वीकनेस के लिए होम्योपैथिक दवाई खा रहा है, उन सबको मैं हमेशा सलाह देता हूं कि आपको एक्सरसाइज ज़रूर शुरू करनी चाहिए। तो दोस्तों, आप एक्सरसाइज कीजिए और अपनी दवाई समय पर लीजिए, आपको 100% लाभ मिलेगा। दोस्तों, अगर आप मेरे डायबिटीज़ के ऊपर, कोलेस्ट्रॉल के ऊपर, हाई ब्लड प्रेशर के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल health India पर विजिट करके वो सभी वीडियो देख सकते हैं। अगर मेरे वीडियो की आपको ऐसा लगता है कि मेरे किसी दोस्त को ज़रूरत है या मेरे किसी रिश्तेदार को ज़रूरत है, तो आप उन्हें मेरा वीडियो सेंड भी कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है। इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मिलेंगे कल फिर एक नई वीडियो के साथ। मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आपको मेरा नमस्कार।